Hello friend, welcome to study voice channel. आज मैं जीके टेस्ट टेस्ट का भाग चार लेके आई हूँ। इसके पहले का भाग मेरे चैनल पे पड़ा हुआ है, तो फ्रेंड आप भी टेस्ट दीजिए, अपनी रिवीजन करिए और अपनी तैयारी को और बेहतर करिए। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं, प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार भारत का विश्व में बिजली उत्पादन में कौन सा स्थान है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो इसका आंसर होगा तृतीय। तो फ्रेंड यहाँ ये भी जान लीजिए कि प्रथम पे चीन है, दूसरे नंबर पे अमेरिका, तीसरे पे भारत और चौथे पे जापान आता है। तो इस तरह याद रखिएगा घटते क्रम में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जियो और जीने दो का नारा किसने दिया था? गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद। तो इसका आंसर है महावीर स्वामी। तो महावीर स्वामी की बात हो रही है तो यहाँ ये जान लीजिए कि महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है, कौन सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमाओं के विरोध के कारण विचार त्याग दिया? इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक। तो इसका आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी की बात हो रही है तो इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार व्यवस्था चलाई थी और इन्होंने सिकंदर सानी की उपाधि धारण की थी और इन इन्हीं के समय में सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुए थे और दक्षिण भारत पर आक्रमण करने वाला यह पहला सुल्तान था। फ्रेंड इनके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने यहाँ बताई है, उसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? अनुच्छेद बत्तीस को, प्रस्तावना को, मौलिक अधिकारों को, नीति निर्देशक तत्वों को। तो इसका आंसर हो गया प्रस्तावना को। तो यहाँ ये भी जान लीजिए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को संवैधानिक उपचारों को संवैधानिक संविधान की आत्मा कहा है। तो याद रखिए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा अनुच्छेद बत्तीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भाषण और विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद बीस। तो इसका आंसर है अनुच्छेद उन्नीस, सी इसका सही है। तो अनुच्छेद उन्नीस में छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला है कि नई शिक्षा नीति का फॉर्मेट क्या होगा? पाँच धन तीन धन चार धन तीन, पाँच धन तीन धन तीन धन तीन, पाँच धन तीन धन तीन धन चार, पाँच धन चार धन तीन धन तीन। तो इसका आंसर होगा सी, पाँच धन तीन धन तीन धन चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? अहमदाबाद, सूरत, मुंबई, नागपुर। तो इसका आंसर होगा सूरत में। तो सूरत, इनकी सूरत ताप्ती नदी के किनारे है और सूरत को सूती वस्त्र का, सूरत में सूती वस्त्र का केंद्र है। सबसे बड़ा, मतलब बहुत बड़ा केंद्र है सूती वस्त्र का उद्योग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आलस्य का प्रदेश किस प्राकृतिक प्रदेश को कहते हैं? सवाना प्रदेश, भूमध्य सागरीय प्रदेश, मानसूनी प्रदेश, भूमध्य रेखीय प्रदेश। तो इसका आंसर होगा भूमध्य रेखीय प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि फुलकारी लोक कला कहाँ प्रसिद्ध है? हरियाणा, बंगाल, बिहार, गुजरात। तो फ्रेंड इसका आंसर होगा ए, हरियाणा। फुलकारी लोक कला में उसमें कढ़ाई की जाती है, चुनरी हो, दुपट्टा हो, इस तरह उस पर हाथों से कढ़ाई की जाती है, वहाँ की लोक कला ये प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला और आखिरी क्वेश्चन है हमारा कि घड़ी बनाने वाला घड़ी के बारीक पुर्जों को देखने के लिए किसका प्रयोग करता है? फोटो कैमरा का, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का, आवर्धक लेंस का, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का। तो इसका आंसर होगा कि आवर्धक लेंस का। तो आवर्धक लेंस में उत्तल लेंस का प्रयोग होता है। तो फ्रेंड ये मेरे दस क्वेश्चन थे और ये दस क्वेश्चन आपको कैसे लगे और कितने सही हुए हैं आपका कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और लोग भी इसका लाभ उठा सके। और यदि चैनल पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह मैं और भी वीडियो लेते आऊँ, लाती हूँ रोज़, तो आप टेस्ट देते रहिए। और यदि किसी और तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी मेरे चैनल पे पड़ा हुआ है, तो आप वीडियो देखिए, उसका लाभ उठाइए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।